नमस्कार दोस्तों आपका स्वागत है हमारे चैनल में आज मैं आपको बताने जा रहे हूँ एक ऐसा उपाय जिससे आप अपनी प्रेमिका से शादी करना चाहते हैं या फिर अपनी प्रेमिका को हमेशा हमेशा के लिए पाना चाहते हैं आपका काम तुरंत हो जाएगा दोस्तों अगर आपकी प्रेमिका आपसे बात नहीं कर रही है या आपकी प्रेमिका किसी और से बहुत ज़ादा बात करने की वज़े से आपसे दूर हो गई है या आपको लगता है कि आप दोनों के बीच बहुत ज़ादा दूरी आ गई है वो आपसे रूट गई है और आपकी प्रेमिका ने आपका phone number block कर दिया है वो अब आपसे नहीं बात करती है तो भी आप इस उपाय को कर सकते हैं आप अगर अपनी प्रेमिका को मनाना चाहते हैं तो इस उपाय को कर सकते हैं या फिर आप अपनी प्रेमिका से शादी करना चाहते हैं तो भी आप इस उपाय को कर सकते हैं। दोस्तों आज मैं आपको बताऊंगी एक इतना शक्तिशाली उपाए जिसको करते ही आपकी गर्फरेंड हो या आपकी बीवी हो या आपकी पडोसन हो आपके वश में आ जाएगी. आप उसे जो भी करने को कहेंगे वो तुरंत करेगी और आपसे बहुत ही जादा प्यार करने लग जाएगी. आपके प्यार में दीवानी हो जाएगी. इतना जादा प्यार हो जाएगा कि वो किसी और की तरफ देखने से पहले ही आपकी तरफ आ जाएगी. तो इसके लिए दोस्तों आपको क्या करना है मैं आपको बता देती हूँ, इस वीडियो को ध्यान से देखिए, जो भी छोटी-छोटी चीजें मैं आपको बता रही हूँ, वो सब आपको करनी है, याद रखिएगा इसे करने के लिए कुछ चीजों की जरूरत है, जैसे कि थोड़ी सी मिट्टी ले आईए, उसकी आपको जरूरत पड़ेगी और आपको चाहिए होगा ये पीला वाला सिंदूर, इन तीन चीजों से आप ये उपाय कर सकते हैं, सबसे पहले पीपल के पत्ते पर आपको बनाना है स्वास्तिक का निशान, इस तरह से बना लीजे, द दोलो पत्तों पर आपको लिखने होंगे नाम, एक पत्ते पर लिखी अपनी प्रेमिका का नाम, मैं यहाँ पर लिख रही हूँ राधा, और दूसरे पत्ते पर आप अपना नाम लिख दीजिए, तो मैं यहाँ पर लड़के का नाम राकेश लिख रही हूँ, इस तरह से आ आपने अपना नाम लिखा था वहां पर आपको लिखना है अपनी मा का नाम तो मैं यहां पर मा का नाम लिख रही हूं मिनाक्षी इस तरह से आप नाम लिख दीजिए और उसके बाद दोस्तों आप जो मिट्टी लेकर आये थे वो आपको रखनी है जहां पर आपने लड़की का नाम लिखा था वहाँ पर आपको वो मिट्टी रग देनी है इसके बाद आपको एक मंत्र का उचारण करना होगा मंत्र बेहद आसाने मैं आपको लिखके भी दिखा देती हूँ मंत्र है ओम काम देवाय वश्यम कुरू कुरू स्वाहा ये मंत्र है ओम काम देवाय वश्यम कुरू कुरू स्वाहा इस मंत्र का उचारण आपको करना है 101 बार 101 बार मंत्र का उचारण कीजिए और जो सिंदूर हमने रखा हुआ था वो इस मिट्टी के उपर डाल दीजिए जहां पर लड़की का आपने नाम लिखा हुआ है वहीं पर आपको सिंदूर डालना है सिंदूर आपको डालना है सिर्फ तीन बार इस तरह से सिंदूर डाल दीजे और जहां पर आपने अपना नाम लिखा था वहां पर भी आपको तीन बार सिंदूर डाल देना है 101 बार मंत्र पढ़ने के बाद आपको ये करना है कि तीन बार लड़की के वाले पत्ते पे जिन्दूर डालना है तीन बार लड़की वाले पे डालना है और जो बची हुई मिट्टी है वो भी आपको इसमें इस्तमाल करनी होगी लेकिन कैसे करनी है वो मैं आपको बता देती हूँ जब आपने 101 बार मंतर पढ़ लिया उसके दोनों पत्तों को एक दूसरे के साथ आपको इस तरह से चिपकाना है दोनों पत्तों को चिपकाने के बाद आपको जो बची हुई मिट्टी है वो भी इस तरह से इसके उपर रख लेनी है अब आपने यह सब सामान लेकर जाना है और जहां पर आपकी प्रेमिका का घर है व और वापस पलट कर नहीं देखना है दोस्तों, चौराहे पर इस सामान को ऐसे ही रख देना है और अपने घर वापस आ जाना है, याद रखें कि ये उपाय करते ही आपकी प्रेमिका के मन में आपके लिए बे इंतहा मोहबत जाग जाएगी, वो आपसे इतनी जादा प्यार कर शक्तिशाली है कि जिसके भी नाम से आप इसे करेंगे, वो आपसे प्यार करने लग जाएगा, आप दोनों के बीच में कोई नहीं आप आएगा और आपकी तुरंत ही शादी हो जाएगी, तो पहली बात तो ये कि आप इस उपाय को बिलकुल सोच समझ कर करें, जिससे भी आप शादी करना चाहते हैं, सिर्फ उसी के लिए इस उपाय को करें, क्योंकि इस उपाय का कोई भी तोड नहीं है, एक बार अगर आपने ये उपाय कर दिया, तो आप मान के चलिए कि आपकी शादी उससे हो जाएगी, और दोस्तों, अगर आप इस उपाय को चाहते हैं कि हम आपके लिए करें तो आप हमारे नंबर पर कॉल कर सकते हमारा नंबर आपको स्क्रीन पर दिख रहा होगा वीडियो के टाइटल में भी हमारा नंबर लिखा हुआ है उस नंबर पर कॉल करके आप हमसे बात कर सकते हैं लड़की का नाम बता सकते हैं और हम आपके लिए ये उपाय कर देंगे तो दोस्तों आज की वीडियो में बस इतना ही हमारे इस वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद मिलते हैं अगले वीडियो में